नमस्कार, स्वागत है आपको टेस्ट आश्ट्रो थरपी योट्यूब चैनल कृसी गुरुकुल से मैं आचारिय संजय राउर केला पोड़ी सासे इस वीडियो में बात करेंगे कृसी और एग्री कल्चर और जोतिस विज्यान यह वीडियो खास हमारे जो मित्र हैं गुज्राट से सुराट गुज्राट से उनका मुझे इनका प्रस्ण था कि यह बताईए कि अभी वो एग्री कल्चर सेक्टर में जाना चाहते हैं और मेरा यूट्यूब से वीडियो देखे थे किस प्रकार क्रुशी खेत्र में अपना शुरुबात करने के लिए उनका ग्रह स्तिती रासी नक्षित्र क्या कह रहा है किस प्रकार का खेती करने से क्रुशी करने से सफल होंगे तो खास ये वीडियो उनी के लिए बना रहा हूं और इसके माध्यम से आप बाकी लोग भी ज़्यादा तर इसमें सिख सकते हो जान सकते हो कि क्रुशी खेत्र में प्रवेश करने से पूर्व क्रुशी और आपका ग्रह स्तिती क्या कह रहे हैं कौन सा क्रुशी करोगे तो आपको सफलता प्राप्थ होंगे उसके विशेय में विश्चत विचार तो सबसे पहला हम लोग ये क्लियर हो जाना चाहिए कि क्रुशी का सफलता है तू सबसे पहला गोचर को देखा जाएगा और उसके बाद आपका जो बार्चाठ समय या जिन्मकुंड्ली है उसके अनुसार भी आप क्रुशी के लिए हो या व्रिवसाइग के लिए हो या राजनिती के लिए लिए हो या नौक्री के लिए हो या निर्णाय आपका बार्चार्ट या आपके जो केरियर फिल्ड है टेंथ हाउस है वो बताएगा और अगर आपको आपका किचेन गार्डेन के लिए सोचना है तो वो दुतिय घर से ही बात्यत होता है लेकिन अभरल अगर मैं कहना चाहूंगा कि क्रिसी खेत्र में अगर आप लोग जो लोग भी मेरे को और भी बहुत सारे लोग इसके बारे में प्रस्ण किये तो मैं कहूंगा हां ये बहुत जरूरी है कि कौन-कौन सा क्रिसी, कौन-कौन सा अनाज, कौन-कौन सा अउसधी, क्या-क्या ऐसा खेती करेंगे जो आपका एनर्जी आपके लिए सुटेबल है सफलता लाके आएगा और आपको उस खेती से लाब मिलेगा आपका इस विचार के लिए आपको नमन धन्यवाग कि आपका अंदर ऐसा प्रस्वा मेरे वीडियो देखने के बाद जगा तो स्रिमान जी पहले बता दें कि हर साल मेरे दादा जी नाना जी और जो मेरा गुरू जी भी जिनके स्री चरण में बैठके मैं जो तिस सिखा बच् खाली हाथ नहीं जा रहे थे वो अपना दान बख्षिना चावल और उसमें कुछ पैसा कोई बस्तरदान कोई अन्नदान कोई धनदान कोई धातुदान कुछ भी ऐसा करके जो तिस के पास आता था और उसके बाद फिर ये प्रस्ष्ण करता था कि इस बार हमें कृसी खेतर कि बाद पंडितों का योतिmost का कार्य अठा कि यह बताते थे कि इसवार तुम अनाज मत करो और यह तुम्हें बहुत ज़्यादा सपोर्ट करेंगे और तुम यह ना जुद्पर्म करो, तो तुम्हें सुपोर्ट अच्छा सफलता, अच्छा लाब मिलेगा, या इस बार बारिस का स्थिती ये खराब है, इसलिए पानी ज्यादा पानी रिकोर्मेंट करने वाला खेती को आप मत करो, कम पानी वाला खेती के उपर काम करो, इस बिजने-दि Girls को पता है कि हाँ ये घ्रहस्तिती भी bringsकरता है हमारी किये आख सलसीव में और नहीं कूछ नक्रमद्या में जुक्तित की ये मेरे को प्रश्न करता तो किया है इसके बारे में हमलोग सम्यों सम्यो कि नीमित को स्वारे मव्याओ को से करल Digital म condemn मैं वमों हिसं हरे हैं तो सबसे पहला इनका कुंडली को अगर हम लोग दिखते हैं तो मकर लोगन का कुंडली और मकर लोगन में शयम सनीदेग लिधर में ही बैथे हैं और गुरु तलिकारट पूरस कुंडली हैं बन की का वन्हीं हो रहते पहले हैं और बेवसाय का स्थान है कालपुरस कुणली के अनुशार और इनके लिए ये कर्मक्षेत्र बन रहा है रासी बता रहे हैं सिंगरासी और सिंगरासी से अगर इनका केरियर हाउस का विचार करेंगे तो यहां पड़ता है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ब्रस सासी फिर आगया सुक्रखेत्री सुक्र का घर और यहां पर स्वयम स्रिमान सुर्यदेव बैठे हुए हैं ठीक है अब यहां सुक्रखेत्री होने से नैसर्गिक रूप में कुणली के अनुसार इनको कौन-कौन सा सब्जी अनाज अउसधी का सिलेक्षन संग्रह खेती के ल चाहिए तो जो ब्यक्ति अगर खाली किसान करेगा खाली कृसी करेगा वो फेल खाएगा इसलिए यह जानना जरूरी है क्रूषी के दूसरा अज़्ट बोलते हैं गोरक्षा यानि गाय चाहिए फिर क्या चाहिए आपके पास बानिज्य बुद्धी होना चाहिए व्यवसा आयात्मिका बुद्धी रेकेह कुरुनंदनम तो ये तीन अगर अस्पेक्ट नहीं है किसानी करने के लिए जाओगे तो आप फेल खाओगे इसलिए ये जरुवी है कि तीनों को साथ में लेके चलना पड़ेगा ये पहला आगा करना चाहूँगा ये भी से यहां समापन नेक्स्ट केक्टर पे हाँ लोग चलते हैं जिस समय दोनों से रासी से भी देख रहे हैं सुक्र खेत्री लगन से भी सुक्र खेत्री तो सबसे पहला सुक्र का कारकत्व को ध्यान देना है कि ये व्यक्ति ही सुक्र खेतरी कृशी करेगा तो सफल होगा यानि सबसे पहला इसको क्या करना मार्केट को स्टोडी करना है बजार के आवस्यकता के अनुसार कृशी करना बजार को भूलेगा तो केरियर खेतर पे मार खाएगा तो ये पहला विल्दू हो गया तुला रासी के आधार पर कौन-कौन से ऐसे खेती है उसको ध्यान देना है ठीक है उसके बाद यह विचार यह निर्मय करना है कि कौन सा प्लानेट यहां बेठे है या इस खेतर का लॉड कहां चला गया तो यहां तुला रासी का जो लॉड है वो चला गया मंगल का घर अपने से सब्तम स्तान पे व्यवसाय सब्तम से सब्तम और अपने दसम से यहां अपने से सब्तम चला गया कहां चतुर्शस्तान पे शुक्स्तान पे बस यह इंपोर्टन पार्ट हो गया कि ऐसा व्यप्ति कृशी में सफल हो सकता है यह पहला बिल्दू, किस खेत्र में कृसी में सफल हो सकता है, सुक्रखेत्री कृसी में, तो सुक्र का कारकतों को पहले बिचार करना पड़ेगा, तो सबसे आग मून करके क्या बोलना चाहिए, भाई एक तो पहला बता दिया, यह एक fluctuation system में रहेगा, और depend upon the market situation कि अब बजार में किस चीज़ का आवस्यक्ता requirement है उसके उपर follow करना, market study करना क्योंकि तुला रासी हमेशा up and down चलता है, कभी up, कभी down, market कभी सिधा नहीं रहता है, roller coaster उपर चड़ा फिर नीचे गिरा, उपर चड़ा फिर नीचे गिरा और एक बार अगर down में चला तो down चला, एक बार फिर उसको balance counterweight देने से ये balance होगा, तो इसका नई सर्गी कुण धर्म सभाब ये हो गया, अब एक सब्द में गुरुजी बताओ, क्या करना, क्योंकि लगन से भी और रासी से भी सुक्र खेतरी पढ़ रहे हो, तो पहला बात मै आपको कहूँगा, आप सब्जी अनाज को भूलो, medicinal farming के उपर काम करो, medicinal farming है सुक्र का खेतर है, एक बात और बता देता हूँ, जिनको भी अगर यहाँ अस्मिनी नक्षेतर मिल गया, देवताओं का जो बैद्य अस्मिनी बात्रुद्य बताया गया, तो उनके लिए भी, उन पास नेचुराल नक्षेतर खेतर से सकती रहता है, कि उनको अउसदिय खेती बहुत बढ़िया सपोर्ट करता है, यहाँ सुक्र भी आके उसी अस्मिनी नक्षेतर में बैठा हुआ है, यानि ये व्यक्ती 100% medicinal farming करता है, तो इसका चलेंज में कोई नहीं रह सकता, यह पहला इसके लिए बढ़िया रहेगा, यह निर्मय यहां से होता है, क्या लेना है, यह थोड़ा सा अलग विचारविंदू रहेगा, यह आपको एक सिंपल पध्धती में बताया, आप करिये, एक सिंपल पध्धती बता दिया, कि आप कैसे जो लोग हमारे ये चैनल से ले रहे है जान दे रहे हैं, या सीख रहे हैं, या सीखना चाहते हैं, उनके लिए यह पध्धती बता रहा हूं और बाकी लोगों के लिए भी, एक सामान्य और सरले कोई नया बाद तो नहीं बता रहा हूं, अब यहां एक चंद्रमा से यहां सूरिय बैठा है, तो सबसे पहला दसम क करना जा जाते हैं, उसके उपर चिंतन करना पड़ेगा, तो क्या-क्या है, वो आगला विडियो में हम लोग बात करेंगे, तो यह पध्धती में बता दिया, यह जानना, अब यह खतम, नेक्स्ट क्या, अब इस मकर लगन का सिम्हरासी के लिए अपने से यहां अश्टम मे खती करने के लिए महराज निकले हैं, तो उसको भी ध्यान देना है, इस सक्ति को समझते हुए, क्योंकि चंद्रमा अश्टम जिसको बोलते हैं, अश्टम चंद्रमा यह बक्ती जी रहा है, तो यह जरूर चिंता करना चाहिए, कि इसको कौन सा खती चाहिए, लेट एंड ल दूसरा यह, क्या रासी यह, जो सिंग रासी के लिए सुक्र यहां सुक्र दे मित्र है या सत्रू, यहां यह सत्रू एनर्जी दिखा रहा है, और यहां सनी के लिए सुक्र क्या बन रहे हैं, मित्र बन रहे हैं, आप उसको भी चिंतन करना है, कि यह आदमी सुक्र का खेती तो करेगा लगना से तो इसको result मिल रहा है रासी से इसको result नहीं मिल रहा है लेकिन वहां जो सुर्यों स्वें हम बेठे हुए हैं तो इसको क्या करना है double multiple मिसरित खेती पे फोकस करना है यानि अवसदिय कृशी के उपर भी काम करना है और जो सूर्यों के बैस पे जो खेती होता है आधार पर यानि अनाज में और साख सबजी में ये multiple कृशी के उपर अगर हाद मारता है तो ये व्यक्ति सफल होगा अब ये सबसे ज़्यादा निर्भर करता है चंदरमा के उपर अब उससे आगे है गोचर को भी देखना पड़ेगा कि इस बार बारिस का स्तिती क्या है उस खेत्र जहां वी रहते हैं वहां का जो भोगोलिक स्तिती क्या है आपको ये भी जब जो लोग आप मेरे पास क्रिशी खेत्रे के लिए या केरियर कांसलिंग के लिए भेज रहे हो जो भी आपका कुंडली भेज रहे हो ये भी आपको मैं बता देना चाहूंगा स्पेसाली एगरिकल्चर सेक्टर वालों के लिए वहां का स्ट्रक्चर वाटर स्तिती भूमी ये भी देना पड़ेगा आपको ताकि और ज्यादा क्लियर फूल अब सोचिए सुखा जमीन है मैं आपको बोलूँगा पानी का खेती करू बनेगा नहीं और यहां एक और स्ति बनता है कि क्या राहु खेत्र खेती करना है तो जैसे पेठा बोलते हैं पंकिन टाइप गोल गोल बला तो अगर पाप ग्रहों का प्रभाब बन रहा है मेलिफिक प्लानेट का बन रहा है तो उसमें उस प्रकार के जो उस प्रकार के सब्ची और अनाज को सिलेक्शन करना पड़ेगा कि यह इसमें आपको ज़्यादा सफलता मिलेगा हाला कि मैं इनको तो लिख के दे दूँगा डिटल इनके अनुसार आपको समझाने के लिए गोचर से यह देखना पड़ता है कि इस बार आपका किस प्रकार का ये साल में बारिस के स्थिती अनुसार ग्रहों का स्थिती के अनुसार आपका रासी लगन के लिए आपका सुर्य रासी लगन के लिए कौन-कौन सा खेती उप्युक्त होगा या नहीं होगा ये देखना पड़ता है तो वो उसको कैसे निधारण करते हैं कौन-कौन सा कि कौन कौन से फॉल सब्जी अनाज हैं कौन कौन से अउसधी खेत्र का हैं यह नुक्षन दे रिखन आगला वडियो में इसका डीटेल बात करेंगे और अगर वडियो अच्छा लगे तो लाइक से आर कॉमेंट सब्सक्राइब जरूर करिएगा और साथ में यह बेल बटम प्ल यह लोग भी अउनलाइन क्लासेस के लिए रेजिस्टेशन कर लें और अपना बायो डाटा डिटेल्स भेजें और जो लोग यहां पर हमारे गुर्फ कुल में करना चाहते हैं वो लोग भी अपना रेजिश्टेशन करके अपना जो भी हमारे ऑफिसियल क्राइटेरिया है और चलिए इस बात के साथ नमस्कार जैगुमत